हेलो फ्रेंट्स वेल्कम बाक टो एवेस्टेटी क्लासे आई होप आप सबकी नेट प्रेपरेशन अच्छे से चल रही है और जो भी हम इंपॉर्टन टॉपिक यहां कवर कर रहे हैं आई होप कि आप उनको गोथ्रो कर रहे हूंगे बहुत ही अच्छे से तो चलिए आज की टॉपिक की दरब जो है स्टाडी इंडिया प्रोग्राम और यह टॉपिक इंपॉर्टन है हमारे यह जिसी नेट पेपर वन के लिए चलिए तो आगे बढ़ने से पहले मैं आपको हमारे और कोर्स के बारे में भी बता देती हूं हमारे पास पेपर 2 कॉमर्स और इसके साथ आप अवेल कर सकते हैं हमारी वेबसाइट से पेपर 1 जेनरल पेपर के मिनी कॉम्बो पैक और हमारी वेबसाइट है www.everstudy.co.in चलिए तो हम डिसकस करेंगे इडिटेल में कि study in India program है किया ठीक है तो study in India program is the initiative taken by the government of India under the ministries of human resource development in collaboration with ministries of external affairs ओके in collaboration मतलब जहाने के in alliance with और in partnership with ठीक है तो यह scheme जो है वो MHR जे निकाली है in partnership with ministries of external affairs and what is the primary objective of this program तो वो है कि जो foreign students है उनको attract करना towards India कि वह India सबसे अच्छा destination है for their education और यह जो initiative होगा वो मिलता जूलता होगा जो बागी countries ने यह program पहले से start कर लें जैसे की countries होगी Australia हो गया Malaysia हो गया Singapore हो गया Canada हो गया ठीक है तो इन country ने इनिशेटिव पले से ले लिया है तो आप India ने भी इनिशेटिव निकालने का सोचा है ठीक है और इसका India का यह जो scheme यह फिर प्रोग्राम आप कहने इसका main aim यह होगा कि बोस्तिंग country's share of international students यानि कि इससे क्या होगा कि students की जो नंबर है वो बढ़ेगा इंडिया में international students ठीक है और साथी साथ क्या होगा कि जो हमारा global reputation है या फिर आपके लिए ranking है regarding to Indian educational institution वो भी increase होगा ठीक है बात करते हैं इसकी objective की जैसे की मैंने बताया अभी कि foreign students को increase करना और foreign students को attract करना सो दाट वो चूस करें इंडिया को as their destination for higher education ठीक है और इससे क्या होगा डबल हो जाएगा इंडिया का market share from 1% to 2% in global education export ठीक है और साथी साथ इसमें क्या होगा कि improve हो जाएगा हमारा global ranking of Indian educational institutes जैनी तो discuss करते हैं features of study in India program को तो यह जो program है that will provide fees waiver facility और आप कहले scholarship की facility to the meritorious foreign student ठीक है और इसका जो इंडिया का main target है वो है in targeting the 30 countries primarily in Asia and Africa की जो countries होंगे including Nepal, Vietnam, Saudi Arabia, Kazakhstan, Bhutan, Rwanda ठीक है extractra, etc. ऐसे ऐसे कई countries को target किया है इंडिया ने और वो total है 30 countries ठीक है अब बात करेंगे हम जो बच्चे अपनी fees waiver कर सकते हैं या फिर जो scholarship के लिए eligible होंगे ठीक है तो वो ऐसे foreign students होंगे यानि कि जैसे आप पहला criteria देख लिए जिए यहाँ पर 25% जो top 25% students होंगे वो उनको अपनी कोई भी tuition fees नहीं देनी पड़ेगी यानि कि वो 100% waiver कर सकते हैं अपनी education facility को अब बात करेंगे हम next 25% students की तो उनको 50% देना पड़ेगा अपनी tuition fees के लिए ठीक है और जो उसके next 25% होंगे उनको देना पड़ेगा 25% और ऐसे ही जो remaining हमारे 25% जो foreign students होंगे उनको देना पड़ेगा अपनी पूरी की पूरी tuition fees अब जैसे है कि आप example यहाँ पर समझ लेगी चिक है total 100 number of students लेती हूं तो उसमें से जो मेरे top 25 बच्चे निकलते हैं foreign students तो उनको मैं क्या करती हूं 100% fees माफ कर देती हूं अब उसमें से कितने total बच्चे बच्चे 75 ठीक है 25 को तो हमने top 25 को देंदे कि 100% उनको को कोई भी tuition fees नहीं देना पड़ेगी अब बात करते है next 75 की from the total okay then talking about हमारे पास कितने बच्चे रह गया 50 students तो 50 में से 25 25 को हम डिवाइट करें तो 25 को अपना 25 परसन देना पड़ेगा और जो रिमेरिंग 25 है उनको अपनी पूरी की पूरी फीस देनी पड़ेगी हम उनको admission दो देंगे लेकिन उनको tuition fees देनी पड़ेगी तो डिसकास करते हैं background of this scheme तो जो गवर्मेंट ने budget निकाला है या आपके लिए expenditure अप्रूफ किया है of total 150 करोर in brand promotion of this activity जो की दो साल में पूरी की जाएगी जो की होंगे मारे 2018 to 19 and 19 to 20 ठीके तो brand promotion activities के लिए इतना amount section किया गया है by the government of India for which program study in India program okay अब बात करेंगे हम जो बच्चे fee वेव कर सकते हैं अपनी तो वो करी जाएगी by the institutions concerned ठीक है इसमें से government का कोई भी further clash flow नहीं होगा यानि कि जो भी fee वेव बच्चे वो करना है from foreign countries वो totally will be born by the institute concerned okay अब बात करेंगे हम again primary objective की study in India program की तो वो तो बता ही दिया है जैसे कि target target होगा इसमें to the foreign students by branding India as an attractive education's destiny destination okay अब बात करते हैं existing framework की तो जो government का existing government framework है उसमें क्या provision है कि 10 to 15 परसंट पर एन्वरी सीट प्रवाइड की जाएंगे to the foreign students ठीक है तो इसी framework को हम आगे चलते वे लेके चलेंगे study in India program में भी लेकिन इसका क्या होगा कोई adverse impact नहीं होगा to in the admissions of Indian students ठीक है यानिके 10 to 15 परसंट जो seats होगी वो foreign students के रिजर्व रहेगी लेकिन इससे कोई भी adverse impact नहीं होगा फोर जो हमारे अपने बच्चे है निकि जो हमारे अपने Indian students है उनकी seats में कोई impact नहीं पड़ेगा चले friends तो यह आज का practice question है आप सभी के लिए अपने answer comment box में जरूर comment करें so that हमको पता चले कि आज का session आप सभी के लिए कितना helpful रहा so thank you friends for watching this video please like subscribe and share this video आप हमको facebook और telegram में भी follow कर सकते हैं और in case of any queries आप हमको visit कीजे हमारी website पर